हेलो दोस्तों स्वागत आपका मेरी यूटूब चैनल एगरी करांती में पीछले वीडियो में आपको कमेंट करने के लिए खोश्चन दिया गया था कि आलू का बलेक हार्ट रोग किसके कमी से होता है बोरान, जींग, आक्सीजन, कैल्सियम तो इसका सही आंसल है आक्सीजन जब आलू की स्टोरेज करके रखते हैं उसमें आक्सीजन की कमी हो जाता है तब ये रोग होता है और इसका सही आंसर दिये थे संदीप कुमार, दुर्गेश साहू, सुरेश साहू, ठककर सिंग, स्रिकान, कनवर, प्रकास, मांडले, सुभांगी, स्रिवास्ता, वीनु, यादव, चंदु, खेरवार, चेतन, साहू, सपना, टंडन तो इनको बहुत-बहुत बधाई हो, और आज की वीडियो में लोग डिसकास करेंगे, हाटी कल्चर का जो दूसरा ब्रांच है, पोमोलाजी फल विग्यान, पहले ब्रांच जो ओलरी कल्चर, सबजी विग्यान हो, इसके वारे में हम लोग डिसकास कर चुके थे, जो वीड अपको मिलते रहे, तो सबसे पहले कोश्चन है दोस्तों कि आम की निमीट फल देने वाली किस्म है, लंगडा, दसरी, आमरपाली, चंदरकरन, ठीक है, तो जनरली जो हाइब्रीट किस्म होते हैं, वो निमीट फल देने वाले होते हैं, और इसका अंसर आएगा, C, आमरपा गया था, ठीक है, ये हाई, जो हाई डेनसिटी प्लांटिंग करते हैं, उसके लिए सूटेबल होता है, फिर नेक्ट कोश्चन आता है दोस्तों, कि आमला में आंत्रिक्छ है, इंटरनल निक्रोसिस का कारण क्या है, जिंग की कमी, कापर की कमी, बोरान की कमी, कैल्सियम की क तो इसका आंसर है, C, बोरान की कमी, और जो हाथी जूल विरैटी होता है, आमला का उसमें सबसे ज़्यादा इंटरनल निक्रोसिस होता है, फिर नेक्ट कोश्चन है, करोंदा का, करोंदा फल का उत्पत्ती स्थान है, आत्मनीरभर भारत, B, करोंदा चीन, C, अमेरिका ब् करोंदा में सबसे ज़्यादा हाइस्ट आयरेंड की मात्रा पाया जाता है, और इसका एक फेमास विरैटी होता है, मरून, और इसका फेमली बहुत इंपोर्टेंट है, इसका फेमली है, एपो साइनेंसिस, और जो इसका बॉत निकल निम है, वो कैरिसा कारेंडस है, ठीक है फिर नेक्स कोश्चन आता है, गोला किस फल की अगेती किसम है, आम, बेर, पपीता, आउला, तो इसका आंसर आजाएगा, बी, बेर का गोला जो है, गोला हो गया, सेब हो गया, ये अगेती किसम है, उम्रान जो है, वो पच्छेती किसम है, बेर का, फिर नेक्स कोश्चन आ जाएगा बी एसडिक जनरली जो फल के सभाव होता है वो एसडिक होता है फिर नेक्स्ट कोश्यन आता है नीबू वर्गी फलों में होने वाले कैंकर कहां से भारत आया आया था ए मेक्सिको बी कोरोना चाइना सी जपान डी हो गया यूएसे तो इसका अंसर आजाएगा डी य जनरली बुरान की कमी से होता है फिर नेक्स्ट कोश्चन आता है फलों का फटना किस फल का एक प्रमुक समस्या है लीची बेर चेरी उप्यूक्त सभी तो इसका अंसर आजाएगा डी उप्यूक्त सभी और फलों का फटना जनरली बुरान की कमी से होता है फिर नेक्ट कोश्चन आता है कि गनेश, भगवा, अमलीदाना, ढोल का किस के प्रमुक किसम है बेल, अनार, बेर, अंजीर तो इसका अंसर आ जाएगा बी, बेर ये आईंपी है बी, अनार, ये गनेश होगे, भगवा होगे, अमलीदाना, ढोल का ये उसका किसम है ये गनेश किस्म को RHO की एक्जाम में पूछा गया था कि किस का किस्म है तो आयद रखेगा ये अनार का किस्म है फिर नेक्स्ट कोश्चन है केले का पूस्प करम कहलाता है पैनिकल, स्पाइक, स्पैडिक, रेसिम तो इसका अंसर आजाएगा C, स्पैडिक केले का जो पूछा गया था कि रेसिम किसके पूस्प करम को कह जाता है तो किसके करम कहा जाता है फिर नेक्स प्रसारण विधी है प्रोपोगेशन मेथर्ट्स क्या है विनर गे रप्टिंग, रणर, रिंग बड़िंग, पैच बड़िंग तो इसका आंसर आ जाएगा C, रिंग बड़िंग और पैच बेडिंग हो गया यह आरेचो में कोश्चन आया था यह बेल में होता है फिर नेक्स कोश्चन है आम का खाय जाने वाला भाग कौन सा है ए बाहरी फलविती पेरिकार्प, बी अन्टा फलविती इंडोकार्प और C है मध्य फलविती मेजोकार्प और D है थेलेमस तो इसका अंसर आ जाएगा C Mesocarp मध्यब consegu को आम का खाय जाता है ठीक है जो Pericarp होता है बेर का खाय आंसर है सी सोरोसिस ठीक है पाइनेपल हो गया और जैक रूट हो गया कठल इसका सोरोसिस है बेरी जो होता है ये हो गया केला हो गया पपीता हो गया और अंगुर हो गया इसका कहलाता है डूब जो होता है आम का कहलाता है बेर का कहलाता है जामुन का कहलाता है साइकोनास होता प्रकार है इन में से कौन सा नान क्लामिटिक फल है नान क्लामिटिक में अईसे फल जिनको तोड़ने के बाद पकाया नहीं जा सकता और क्लामिटिक फल जिसको तोड़ने के बाद पकाया जा सकता है तो आपसन है आम पपीता केला नीबू तो नान क्लामिटिक इसमें से फल है वो है नीबू, नीबू को तोड़ने के बाद पकाया नहीं जा सकता है, नीबू सुखने लगता है फिर नेक्ट कोश्चन है, अंगूर में होने वाले हेन एंड चिकन रोग किसके कमी से होता है जिंक, केल्सियम, बोरान, नाइट्रोजन, तो ये इसका अंसर है अधिक काट्छाट की आउ सकता होती है, तो आप्सन है, बेर, अमरूद, खालसा, अंगूर तो इसका अंसर है आएगा, बेर में सबसे ज़्यादा काट्छाट की जरुरत होती है फिर नेक्ट कोश्चन है, सेब के फलो में बीटर पीस की तत्तों के कमी के कारण होता है बोरान, कैल्सियम, मैंगनिस, सल्फर, तो इसका अंसर है, बी, कैल्सियम के कमी से फिर नेक्ट कोश्चन है, कि नीबू का वानस्पत्तिक नाम क्या है सिट्रस, साइनेंसीज, सिट्रस और अंटिफोलिया, सिट्रस, रेटुकुलेट तो इसका अंसर आजाएगा, बी, सिट्रस और अंटिफोलिया, ठीक है बी, सिट्रस जो साइनेंसीज होता है, यह होता है संत्रा का, सरी, मुसंबी का, और सिट्रस रेटुकुलेट होता है, यह संत्रा का होता है फिर नेक्स कोश्चन आता है कि कीस रोपन वीधी में सरवाधिक संख्या में फल रिक्ष रोपीत किये जा सकते हैं आपसन ये वर्गकार वीधी, आपसन वी सस्ट भुजाकार वीधी, आपसन C है फिलर मेथर्स पूरक वीधी और आपसन D है कंटूर वीधी तो इसका अंसर आएगा B, हेक्जाक गोनल होता है सस्ट भुजाकार वीधी उसमें सबसे ज़्यादा मात्र में जो फल वाले पौधे होते हैं उनको रोपीत किया जा सकते हैं वर्गा कार वीधी जो होता है सबसे पापुलर मेथर्स है और कंटूर वीधी है जो पाड़ी छेत्रों में यूज किया जाता है फिर नेक्स कोच्चन आता है कच्चे पपीते से प्राप्त होने वाले पैपन है रिधी नियामक, ग्रोथ रेगुलेटर, लेटेक्स, पोसक द्रभ्य, नियुरिटेटिव, लिक्वीड और अडी इन में से कोई नहीं तो इसका आंसर आ जाएगा बी, लेटेक्स, जो कच्चे पपीता से प्राप्त होने वाले पैपन है वो लेटेक्स है, ये एग्रिकल्चर जो टीचर का एक्जाम है उसमें पूछा गया था फिर नेक्स कोच्चन आता है, नेशनल हर्टी कल्चर बोर्ड कहां इस्तित है, नागपूर, महारास्टा, सोलन, हिमांचल प्रदेश, C, हर्याना, गुर्गां हर्याना, D, वानारासी, यूपी, तो इसका आंसर आ जाएगा, C, गुर्गां, हर्याना में है नागपूर में है, जो सिट्रस का रिसर्च सेंटर है, सोलन में मस्रूम का रिसर्च सेंटर है, और वानारासी में वेजिटेवल का रिसर्च सेंटर है इस question का answer दोस्तों आपको comment box में देना है कि विश्व में सबसे ज़्यादा फल उत्पादन कौन सदेश करता है A. आत्मनीर भाराद B. कोरोना चीन C. जपान D. मैक्सिको ठीक है दोस्तों अगर question अच्छे लगे होंगे वीडियो को करें लाइक और चैनल को करें सब्सक्राइब और पास के बैल एकॉन को प्रेस कर दे ताकि मेरा न्यू वीडियो का notification मिलते रहे और हर Tuesday और Saturday मेरा न्यू वीडियो देखते रहें Thank you, thank you for watching